Welcome student, आप सभी के अपने channel S K M study फिर से स्वागत है। Very very most important video आपके लिए होने वाली है। इंपॉर्टेंट क्यों होगी इस वीडियो में देखिए हम बात क्या करेंगे मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आपको हम बताएंगे, क्या बताएंगे कि आपका जो यानी कि पेपर हो रहा है ना, भौतिक विज्ञान के पेपर में आपका मॉडल पेपर पूरा बताया जा रहा है, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम के लिए तो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो पहले से मॉडल पेपर की बात करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मॉडल पेपर के अनुसार आपके प्रश्नों को हम सॉल्व करवाएंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपका जो प्रश्न है क्या है, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या है, ठीक है। और साथ ही जो भी स्टूडेंट्स हमारे साथ ना जुड़ेंगे तुरंत चैनल सब्सक्राइब कर देंगे, लाइक कर देंगे, कमेंट कर और शेयर कर देंगे। ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों तक शेयर करें ताकि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा उन छात्रों तक पहुंच सके जो अभी पेपर देने जा रहे हैं, ठीक है। इसमें देखिए चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या होता है आपको बताना है इसमें। तो इसमें देखिए चार ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, वेबर प्रति मीटर या वेबर मीटर या वेबर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके लिए और आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। चलिए आगे चलिए, आगे क्या होगा, एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न किया जा सकता है, कोई चुंबकीय क्षेत्र कैसे उत्पन्न किया जा सकता है, आप सभी को आंसर देना है, कमेंट बॉक्स में छाप देना है। मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आप सभी को कमेंट बॉक्स में छाप देना है कि एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न कैसे किया जाता है, ठीक है। आपको सभी को बताना है। तो केवल गतिमान आवेश द्वारा, केवल बदलते वैद्युत क्षेत्र के द्वारा, ए तथा बी दोनों के द्वारा, या नन ऑफ these. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, केवल गतिमान आवेश के द्वारा। किसके द्वारा, केवल गतिमान आवेश के द्वारा, ठीक है। चलिए आगे चलिए, एक धारावाही चालक के चारों ओर उत्पन्न क्षेत्र होता है, एक धारावाही चालक के चारों ओर उत्पन्न क्षेत्र होता है, ठीक है। तो कोई धारावाही चालक है उसके चारों ओर जो उत्पन्न क्षेत्र होगा उसे क्या कहेंगे, कैसे उत्पन्न होगा, ठीक है। तो Q upon V into V, V into V upon Q, Q into V into V या V into Q into V। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, अगर आंसर की बात करेंगे आंसर क्या हो जाएगा, Q into V into V, ठीक है। Very very most important video आपके लिए है और आपके एग्जाम के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपके लिए, आपके एग्जाम के लिए, एग्जाम से पहले इसको पढ़कर जाएंगे तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा मेरे प्यारे स्टूडेंट, ठीक है। I hope आप लोग बहुत अच्छी तरीके से इसको समझ रहे होंगे, ठीक है। आपको इसमें सभी प्रकार के प्रश्नों को बताया जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आया कि चुंबकीय क्षेत्र बी के लंबवत वी वेग से चलने वाले आवेश क्यू तथा लगने वाले बल एफ का मान क्या होगा, क्या होगा एफ का मान। यहाँ पे देखिए चार ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे, F is equal to Q A B, F is equal to Q V upon B, F is equal to Q B upon V या F is equal to V B upon Q, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, F is equal to Q V B, क्या हो जाएगा, F is equal to Q V B, ठीक है।
अब चलिए अगला प्रश्न देखिए, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, समांग चुंबकीय क्षेत्र बी में एक समांग समांग चुंबकीय क्षेत्र बी में एक इलेक्ट्रॉन आवेश ई नियत वेग से चुंबकीय क्षेत्र के समांतर गमन करता है, इलेक्ट्रॉन पर लगने वाला बल क्या होगा। ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र क्या है, समान है, सभी जगह क्या है वहां पर समान है। और देखिए चुंबकीय क्षेत्र बी में एक इलेक्ट्रॉन आवेश ई, क्या एक इलेक्ट्रॉन आवेश ई नियत वेग से चुंबकीय क्षेत्र के समांतर गमन करता है। किसमें, नियत वेग से चुंबकीय क्षेत्र के समांतर गमन करता है, तो इलेक्ट्रॉन पर लगने वाला बल क्या होगा, इलेक्ट्रॉन पर लगने वाला बल क्या होगा, बी ई वी, पहला ऑप्शन क्या है बी ई वी, या दूसरा ऑप्शन क्या है V E V, B E upon V, तीसरा ऑप्शन क्या है V upon E E V, चौथा ऑप्शन क्या है शून्य। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सभी लोग कमेंट बॉक्स में छाप दीजिए, आंसर हो जाएगा क्या, शून्य। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए। यहाँ पर देखिए यम द्रव्यमान का एक कण, ठीक है, यम द्रव्यमान का एक कण क्या है कि जिस पर आवेश कितना है, जिस पर आवेश कितना है क्यू है, ठीक है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी के लंबवत वी वेग से प्रविष्ट करता है। ठीक है, क्या करता है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी के लंबवत वेग से वी वेग से प्रविष्ट करता है। इसके पथ की त्रिज्या होगी, इसके पथ की त्रिज्या क्या होगी, M upon Q B, M upon Q B V, two M upon V B या M V upon Q B. ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, M V upon Q B. क्या हो जाएगा, M V upon Q B. ठीक है, अब कुछ अति लघुत्तरीय प्रश्नों की बात कर लेते हैं जो आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा और एग्जाम के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी, आज के दिन के लिए आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे एक समान चुंबकीय क्षेत्र से क्या तात्पर्य है, इस उदाहरण दीजिए। ठीक है, तो एक समान चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय बल रेखाएं समांतर व समदूरस्थ हों तो, यानी कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय बल रेखाएं समांतर व समदूरस्थ हों तो वह एक समान चुंबकीय क्षेत्र होता है। क्या होता है, वह एक समान चुंबकीय क्षेत्र होता है। लंबी धारावाही परिनालिका के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र एक समान होता है। किस पर, लंबी धारावाही परिनालिका के केंद्र पर जो चुंबकीय क्षेत्र होता है क्या होता है, एक समान होता है। ठीक है, यहाँ पे चलिए आगे देखिए, आगे क्या होगा हमारा, यहाँ किसी धारावाही चालक के कारण, किसी कारण, किसी धारावाही चालक के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र के संबंध में बायो सेवर्ट के नियम का उल्लेख कीजिए। ठीक है, तो इसमें बायो सेवर्ट के नियम को आपको बताना है जो आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे और आपके एग्जाम के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, देखिए क्या होगा, बायो सेवर्ट के नियम के अनुसार, किसके अनुसार, बायो सेवर्ट के नियम के अनुसार क्या होगा, यहाँ पे धारावाही चालक के कारण, किस कारण? धारावाही चालक के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, क्या? उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र delta B is equal to mu zero upon four pi into I delta L sine theta upon R square, क्या? I delta L sine theta upon R square, ठीक है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके लिए और आपके एग्जाम के लिए तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। अब देखिए जहां पर mu zero upon four pi क्या होगा, अनुक्रमानुपाती नियतांक है तथा म्यू जीरो निर्वात की चुंबकशीलता है। जो mu zero upon four pi है क्या है, अनुक्रमानुपाती नियतांक है तथा म्यू जीरो निर्वात की चुंबकशीलता है, ठीक है। चलिए अगला देखिए, किसी धारावाही अल्पांश डी एल से क्या, किसी धारावाही अल्पांश डी एल से आर दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र के लिए बायोसेवर्ट नियम सदिश रूप में लिखिए। क्या लिखना है? बायोसेवर्ट नियम सदिश रूप में आपको लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बायोसेवर्ट का नियम सदिश रूप V one is equal to mu zero upon four pi I D L into R upon R का क्यूब, ठीक है। आगे चलिए अगला क्वेश्चन बहुत ही important, very very most important आपके लिए और आपके एग्जाम के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। साइक्लोट्रॉन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? जो साइक्लोट्रॉन है किस सिद्धांत पर कार्य करता है, ठीक है। तो साइक्लोट्रॉन के कार्य करने का सिद्धांत यह है कि, यानी जो हमारा साइक्लोट्रॉन होता है इसका कार्य करने का सिद्धांत यह है कि डीज के बीच लगने वाला प्रत्यावर्ती विभवांतर, किसके बीच? डीज के बीच लगने वाला प्रत्यावर्ती विभवांतर की रेडियो आवृत्ति डीज के भीतर आवेशित कण के परिक्रमण की आवृत्ति के बराबर होनी चाहिए। किसके? परिक्रमण के आवृत्ति के बराबर होनी चाहिए, ठीक है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके लिए और आपके एग्जाम में देखिए मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आपको कुछ नहीं करना है, बस जो भी प्रश्न हमने बताए हैं अगर आप इन प्रश्नों को याद भी कर लेते हैं, जैसे कि नहीं भी आता है तो आप इन्हीं प्रश्नों को लिख सकते हैं उसमें, ठीक है। बस ये है कि साफ सुथरी राइटिंग में थोड़ा लिखिएगा और आपको वहाँ पर कुछ ना कुछ तो नंबर मिलेगा, लेकिन जो लिखिएगा सही लिखिएगा, गलत मत लिखिएगा। जैसे कुछ भी आप जैसे दूसरे की प्रश्न की परिभाषा ही लिख रहे हैं, ठीक है, तो अगर दूसरे प्रश्न की परिभाषा ही लिख रहे हैं तो वहाँ पर वो चीज़ गलत मत लिखिएगा, ठीक है। और आपको वो चीज़ गलत नहीं लिखना है, वो चीज़ गलत नहीं लिखना है, आपको वो चीज़ तो सही ही लिखना है, ठीक है। आपके एग्जामिनर जो चेक करेगा कॉपी आपको नंबर तो देकर ही जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलिए, अगला क्वेश्चन क्या है कि चुंबकीय क्षेत्र बी की परिभाषा दीजिए। चुंबकीय क्षेत्र बी क्या है, इसकी परिभाषा दीजिए, ठीक है। परिभाषा आपको देना very very most important video आपके लिए होने वाली है। तो चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत, किसके? चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत स्थित धारावाही चालक पर लगने वाला बल, कहाँ स्थित धारावाही चालक पर लगने वाला बल F is equal to B I L, क्या? F is equal to V I L. तो देखिए यहाँ पे बी क्या है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है, आई क्या है, प्रवाहित धारा है, और एल क्या है, लंबाई है, ठीक है। तो ये चीज़ें दी हैं। यहाँ पर देखिए F is equal to B I L होता है, यानी कि जो चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत स्थित धारावाही चालक पर लगने वाला बल क्या होगा, F is equal to B I L होगा। बी is equal to क्या हो जाएगा, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता हो जाएगी, आई प्रवाहित धारा हो जाएगी, और एल क्या हो जाएगी, लंबाई हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से अथवा बी बराबर क्या हो जाएगा, एफ अपान I L, क्या हो जाएगा, एफ अपान I L हो जाएगा। एल is equal to एक मीटर, एक इंटू क्या हो जाएगा, एक मीटर हो जाएगा। अर्थात किसी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी किसी धारावाही चालक की एक मीटर लंबाई पर लगने वाले बल के परिमाण के बराबर होती, क्या, लगने वाले बल के परिमाण के बराबर होती है, ठीक है। किसके, लगने वाले बल के परिमाण के बराबर होती है, ठीक है। जबकि चालक में एक एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही हो, क्या चालक में अगर एक एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही हो तो, ठीक है। अब देखिए, अब आपको हम क्या बताएंगे कि लॉन्ग टाइप कुछ क्वेश्चन बताएंगे जो आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे। मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपको देखिए अगर आप हमारे साथ जुड़े हैं तो लास्ट तक जरूर जुड़े रहिएगा, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए है, ठीक है। धारावाही चालक के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता से संबंधित बायो-सेवर्ट नियम की व्याख्या कीजिए। किसकी? धारावाही चालक के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता से संबंधित बायो-सेवर्ट नियम की व्याख्या कीजिए। बायो-सेवर्ट नियम की सहायता से निर्वात की चुंबकशीलता का मात्रक एवं विमीय समीकरण निकालिए, ठीक है। तो यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा, बायो-सेवर्ट का नियम, क्या बायो-सेवर्ट का नियम क्या हो जाएगा, बायो-सेवर्ट ने धारावाही चालक द्वारा, किसके द्वारा, धारावाही चालक द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का मान, किसका मान, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करने के लिए एक व्यंजक प्रदान किया। क्या किया, एक व्यंजक प्रदान किया, जिसे बायो-सेवर्ट का नियम कहते हैं। क्या कहते हैं, जिसे हम बायो-सेवर्ट का नियम कहते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपका क्या होगा, धारावाही चालक, ठीक है। ये हमारा क्या है, जिसे आपको यहाँ से देखिए वाई और एक्स के बीच देखेंगे तो ये देखिए काल्पनिक रूप से यहाँ पे जो डॉट डॉट लाइन है आपको दिखेगा कि ये काल्पनिक रेखाएं हैं, मतलब कि आपका जो धारावाही चालक है ऐसे ही जाएगा, ठीक है। तो ये काल्पनिक है। तो आप चलिए यहाँ से देखिए क्या हो गया, धारावाही चालक है आपका, ठीक है। तो यक्स डी बी यानी कि यहाँ पे डॉट और ये क्या होगा यक्स, ठीक है, डी बी हो जाएगा। यहाँ से मान लीजिए थीटा कोण वाला भी सारी चीज़ें इसके बारे में बताते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए बायो-सेवर्ट ने धारावाही चालक उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या कहा है इसमें, इन्होंने इन्हें इन्होंने इसमें कहा है कि बायो-सेवर्ट ने धारावाही चालक द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करने के लिए एक व्यंजक प्रदान किया। क्या किया, एक व्यंजक प्रदान किया जिसे बायो-सेवर्ट का नियम कहते हैं, ठीक है। यानी कि कोई धारावाही चालक है जिसमें हम धारा प्रवाहित कर सके उसे हम क्या कहते हैं, धारावाही चालक कहते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या किया उन्होंने, उसके लिए चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करने के लिए उन्होंने क्या किया, एक व्यंजक प्रदान किया। क्या किया, एक व्यंजक प्रदान किया जिसे बायो-सेवर्ट का नियम कहते हैं। जिसे क्या कहते हैं, बायो-सेवर्ट का नियम कहते हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट था। अब देखिए, अब यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा कि ये मान लीजिए वाई है, ये एक्स है, ठीक है, धारावाही चालक है, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से अब देखिए माना, मान लेते हैं माना यक्स वाई एक चालक तार है, यक्स वाई क्या है, एक चालक तार है जिसमें आई धारा प्रवाहित हो रही है, ठीक है। मान लेते हैं माना यक्स वाई एक चालक तार है जिसमें आई धारा प्रवाहित हो रही है, तो इस कारण इसके चारों ओर, इस कारण इसके चारों ओर क्या है, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है, ठीक है। इस कारण के चारों ओर क्या हो जाता है, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है, ठीक है। चालक से आर दूरी पर, ठीक है, चालक से आर दूरी पर एक बिंदु P है, मान लेते हैं चालक से कितनी दूरी पर, आर दूरी पर एक बिंदु P है जिस पर चुंबकीय क्षेत्र की गणना करनी है, जिस पर क्या करनी है, चुंबकीय क्षेत्र की गणना करनी है, ठीक है। इसके लिए बायो-सेवर्ट ने धारावाही चालक डी एल अल्पांश किया। इसके लिए क्या किया इन्होंने, धारावाही चालक क्या किया, अल्पांश किया। इससे आर दूरी पर स्थित चुंबकीय क्षेत्र डी बी निम्न कारकों पर निर्भर करता है। जो डी बी है निम्न कारकों पर निर्भर करेगा। आपका कौन कौन से कारक हैं, चलिए उसको भी आपको चर्चा कर लेते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना, ठीक है। यहाँ पर देखिए चुंबकीय क्षेत्र डी बी चालक में क्या है, चुंबकीय क्षेत्र डी बी चालक में प्रवाहित धारा आई के समानुपाती होता है, यानी D B is directly proportional to I, समीकरण नंबर एक। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट आपको ये सब सारी चीज़ नोट करके रखनी है। अब देखिए क्या है, चुंबकीय क्षेत्र डी बी धारावाही चालक धारावाही अल्पांश की लंबाई डी एल के समानुपाती होता है, किसके, डी एल के समानुपाती होता है, ठीक है। तो ये भी आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, अर्थात D B is directly proportional to D L, समीकरण नंबर दो। क्या है, समीकरण नंबर दो, ये आपका हो जाएगा वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब चलिए आगे देखिए, चुंबकीय क्षेत्र डी बी धारा तथा अल्पांश को P बिंदु से मिलाने वाली रेखा के मध्य बने कोण थीटा की त्रिज्या के समानुपाती होता है, ठीक है। बने कोण बने कोण क्या है, बने कोण थीटा की त्रिज्या के समानुपाती होता है। यहाँ पर देखिए अर्थात D B is directly proportional to sine theta, समीकरण नंबर तीन, ठीक है। अब देखिए चुंबकीय क्षेत्र डी बी अल्पांश बिंदु P के मध्य दूरी वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी D B is inversely proportional to one upon R square, ठीक। अब इन समीकरणों को हम क्या कर देते हैं, जोड़ देते हैं, ठीक है। ये हमारा चौथा समीकरण होगा, ठीक है। तो I hope आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। यहाँ पर देखिए चारों तथ्यों को मिला देते हैं तो D B is directly proportional to I D L sine theta upon R square, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए D B is equal to K M I into D L sine theta upon R square हो जाएगा, और के एम बराबर क्या होगा, mu zero upon four pi, क्या mu zero upon four pi, ठीक है। Very very most important video आपके लिए होने वाली है। और यहाँ पर जितने भी मेरे प्यारे स्टूडेंट जुड़ रहे हैं, चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर देंगे, लाइक कर देंगे, कमेंट और शेयर कर देंगे। ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर करेंगे ताकि उन सभी बच्चों तक हमारी वीडियो पहुँच सके जो अभी आ, पेपर देने की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। तो आपके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपको क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर करना है, लाइक करना है, कमेंट करना है, सब्सक्राइब करना है। और आपका एक चैनल और है जिसका नाम है हाई लेवल स्टडी, उसको भी आपको सब्सक्राइब करके रखना है। Very very most important video आपके लिए होगी और आपको गारंटी देते हैं कि इसमें से सारी चीज़ें फंसने वाली हैं, ठीक है, फंसने वाली, और आपको अच्छी तरीके से हम बताएंगे भी इसमें, ठीक है। ये देखिए इसमें बहुविकल्पी प्रश्न पहले करेंगे, उसके बाद अति लघु उत्तरी, लघु उत्तरी, उसका दीर्घ उत्तरी पर आंकिक प्रश्नों को भी इसमें लिया जाएगा, ठीक है। तो सारे टाइप्स के प्रश्नों को आपको लिया जाएगा। जितने ही वीडियोस हमने प्रोवाइड की है मेरे पेरेंट्स, आपको एक सरसरी निगाह से एक बार उसको भी रिवीज रिवाइज कर लेना है, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हमने आपको बता रखी है, ठीक है। अब चलिए आगे पढ़ते हैं और आपको इस तरीके से बताने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर जो प्रश्न लिए गए हैं धारा लूप था बलयोग में आघूर्ण चर कुंडली धारा मापी से लिए गए हैं, ठीक है। और आपको पहले इसमें क्या बताएंगे, बहुविकल्पी प्रश्नों को बताएंगे, उसके बाद आगे पूरे बुक से क्या करेंगे हम एक डेरिवेशन लेंगे, आंकिक प्रश्न बताएंगे और आपको लघु उत्तरीय दीर्घ उत्तरीय सारे टाइप के प्रश्नों को बताया जाएगा। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आपको क्या करना है, अगर आप चैनल पर जुड़ गए हैं तो लास्ट तक जरूर जुड़े रहें ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो सके। चलिए प्रश्न को पढ़ते हैं और आपको अच्छी तरीके से बताते हैं। इसकी पीडीएफ आपको S K M study Telegram channel पर मिल जाएगी और आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें दी जा रही है, ठीक है। देखिए बहुविकल्पी प्रश्न की बात करेंगे तो निम्नलिखित में से किस मीटर का प्रतिरोध उच्चतम होगा, कौन सा ऐसा मीटर है जिसका प्रतिरोध उच्चतम होगा, ठीक। तो चार ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे इसमें। ऑप्शन कौन कौन से हैं, ammeter, galvanometer, volt meter, milliammeter. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वोल्ट मीटर। क्या हो जाएगा, वोल्ट मीटर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या है, यदि किसी यदि किसी ए क्षेत्रफल वाली कुंडली में क्या यदि किसी ए क्षेत्रफल वाली कुंडली में धारा आई बह रही है तो फेरों की संख्या एन है, ठीक है, तब कुंडली का चुंबकीय आघूर्ण यम होगा। क्या होगा, जो हमारा कुंडली का चुंबकीय आघूर्ण है क्या होगा, यम होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए एन आई ए, ठीक है, ऑप्शन चार आपको मिलेंगे, क्या N I A, N I upon A, N I upon under root A या एन स्क्वायर ए आई। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एन आई ए हो जाएगा, ठीक है, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट और आपके एग्जाम के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब देखिए अगला प्रश्न क्या है, एल लंबाई के एक चालक तार को, क्या एल लंबाई के एक चालक तार को वृत्ताकार लूप में जोड़ा जाता है, किसमें, वृत्ताकार लूप में जोड़ा जाता है तथा आई एम्पियर की धारा प्रवाहित की जाती है। कितने एम्पियर की, आई एम्पियर की धारा प्रवाहित की जाती है। तो लूप का चुंबकीय आघूर्ण क्या होगा, उस लूप का चुंबकीय आघूर्ण क्या निकल कर आएगा मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आपको बताना है और आपके लिए very very most important video होने वाली है, ठीक है। यहाँ पर देखिए यल लंबाई, एक बार फिर से प्रश्न को पढ़ लेते हैं। यल लंबाई के एक चालक तार को वृत्ताकार लूप में जोड़ा जाता है तथा आई एम्पियर की धारा प्रवाहित की जाती है, तो लूप का चुंबकीय आघूर्ण क्या होगा, ठीक है। I L square upon four pi या I L square upon two pi या पाई I L square या इसमें क्या हो जाएगा D I D L I L, यहाँ पे देखिए आंसर क्या हो जाएगा I L square upon four pi, ठीक है। ये आपका वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा। अब चलिए इसको थोड़ा सॉल्विंग भी देख लेते हैं, इसकी सॉल्विंग कैसे होगी, ठीक है। यहाँ पे देखिए तार को आर त्रिज्या के लूप में मोड़ा जाता है, किसमें, तार कोई है उसको आर त्रिज्या के लूप बनाया जाता है, ठीक है, उसमें मोड़ा जाता है। अब देखिए क्या होगा, अगर इसको आर त्रिज्या के लूप में मोड़ देते हैं तथा आई एम्पियर की धारा प्रवाहित की जाती है, कितना आई एम्पियर की धारा प्रवाहित की जाती है, तो लूप का चुंबकीय आघूर्ण क्या होगा, जो लूप है उस लूप का चुंबकीय आघूर्ण क्या होगा, एल is equal to क्या हो जाएगा टू पाई are, क्या हो जाएगा L is equal to two pi R होगा, ठीक है। अब देखिए अब इसको थोड़ा सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, परिधि का चुंबकीय आघूर्ण, क्या परिधि का चुंबकीय आघूर्ण M is equal to I into A, क्या है आई इंटू ए। अब देखिए इसको थोड़ा समझेंगे आप लोग, यहाँ पे देखिए आई तो है ही, लेकिन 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 क्या होगा, ए का मान कितना होगा। देखिए ये हमारा क्या बन रहा है, वृत्त बन रहा है, तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है, पाई आर स्क्वायर होता है। यहाँ से देखिए I into pi into L upon two pi का होल स्क्वायर क्या होगा, या I into pi into L upon two pi का होल स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे क्या हो जाएगा pi L square upon four pi, क्या हो जाएगा pi L square upon four pi हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, वी आई पी प्रश्न है आपके लिए, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। एल लंबाई के एक स्टील के तार का चुंबकीय आघूर्ण यम है, इसे अर्धवृत्ताकार चाप में जोड़ा जाता है, तो नया चुंबकीय आघूर्ण क्या होगा, इसमें नया चुंबकीय आघूर्ण इसका क्या होगा। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके लिए और आपके एग्जाम के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पर देखिए अब इस प्रश्न को अच्छी तरीके से आप समझेंगे। इसमें देखिए दिया क्या है, लंबाई दिया है एल, एल लंबाई के एक स्टील तार का चुंबकीय आघूर्ण कितना दिया है, यम है, ठीक है। तो ये आपका चुंबकीय आघूर्ण कितना है, यम है। इसे अर्धवृत्ताकार चाप में जोड़ा जाता है। किसमें? अर्धवृत्ताकार चाप में जोड़ा जाता है। तो नया चुंबकीय आघूर्ण क्या है, नया चुंबकीय आघूर्ण क्या है, very very most important video आपके लिए है। तो यहाँ पे देखिए चार ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे, पहला ऑप्शन एम, दूसरा एम इंटू टू एल, तीसरा एम अपान एल, चौथा क्या है टू एम अपान पाई, ठीक है। तो अब देखिए, अब ये आपके चार ऑप्शन दिए, इन चारों ऑप्शन में से आपका आंसर क्या होगा, चलिए निकालते हैं और आपको बताने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे देखिए, जब तार को एल लंबाई के अर्धवृत्ताकार चाप में मोड़ दिया जाता है, यानी कि जब तार को एल लंबाई के अर्धवृत्ताकार चाप में मोड़ दिया जाता है तो एल बराबर पाई आर, ठीक है, क्या हो जाएगा, एल बराबर पाई आर. चुंबकीय आघूर्ण एम बराबर एम इंटू एल, क्या एम इंटू एल, एम बराबर क्या हो जाएगा, कैपिटल एम अपान एल, क्या capital M upon L, M upon two upon pi r हो जाएगा, क्या हो जाएगा, एम अपान पाई आर हो जाएगा। Very very most important video आपके लिए होने वाली है और आपके एग्जाम के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब देखिए यहाँ क्या होगा, नया चुंबकीय आघूर्ण एम डैश बराबर क्या हो जाएगा, एम इंटू टू are, क्या हो जाएगा, M small m into two r, यानी कि क्या हो जाएगा, capital M capital two M upon pi, ठीक है, ये आपका हो जाएगा। Very very most important. अब कुछ अति लघु तेजी प्रश्नों को भी पढ़ लेते हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर देखिए क्या है क्वेश्चन कि धारा मापी के लोहे की क्रोड का क्या लाभ है, धारा मापी में लोहे की क्रोड का क्या लाभ है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बढ़ जाती है तथा बल रेखाएं ध्रुव खंडों के बीच केंद्रीय बिंदु की ओर को जाती हैं, ठीक। तो ये आपका अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो चलिए इसमें कुछ और इंपॉर्टेंट प्रश्नों को पढ़ते हैं जो आप एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आप एग्जाम के दृष्टिकोण से तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। यहाँ पर देखिए, अब कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को आपको बताएंगे जो एग्जैक्टली आप एग्जाम में फंसेंगे ही फंसेंगे, ठीक है। देखिए प्रश्न क्या है, आप लोग इसके वाकिफ होंगे कि आपको कितनी बार आया है, कितनी बार पूछा है और आप एग्जाम में जरूर जरूर पूछ सकता है। अगर ये नहीं पूछता तो आप इससे रिलेटेड क्वेश्चन जरूर पूछेगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए प्रतिरोधों का समा समायोजन, क्या हम पढ़ेंगे इसमें, प्रतिरोधों का समायोजन पढ़ेंगे, ठीक है, जो कि आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो प्रतिरोधों का समायोजन पढ़ेंगे, इसमें पहला क्या होगा हमारा, प्रतिरोधों का क्या होगा, समांतर संयोजन, क्या प्रतिरोधों का समांतर संयोजन यानी समांतर क्रम संयोजन, ठीक है। वेरी वेरी अब देखिए कैपेसिटर का भी आता है, लेकिन कैपेसिटर और जो हमारा प्रतिरोध का है सेम उल्टा होता है। जैसे कि कैपेसिटर में अगर श्रेणी क्रम में कैपेसिटर को जोड़ते हैं तो उसमें one upon C one plus one upon C one ये करके आता है, ठीक है। लेकिन जब प्रतिरोध में हम जोड़ते हैं श्रेणी क्रम में तो क्या होगा कि R one plus R two plus R three होगा।
ठीक, ये डिफरेंस है आपका, very very most important difference है आपके लिए, आपको समझना है इसको। कैसे आप एक याद कर लेंगे दूसरा अपने आप याद हो जाएगा उसका उल्टा करके, ठीक है। चलिए, प्रतिरोध का समांतर क्रम संयोजन, क्या प्रतिरोध का समांतर क्रम संयोजन कैसे होगा, ठीक है। देखिए प्रतिरोध का समांतर क्रम में जोड़ने के लिए पहले प्रतिरोध के दूसरे सिरों को, ठीक है, पहले प्रतिरोध के आ, पहले प्रतिरोध के दूसरे सिरों को एक बिंदु से तथा दूसरे बिंदु से जोड़ा जाता है तथा उसके मध्य एक सेल जोड़ देते हैं, ठीक है। क्या जोड़ देते हैं? एक सेल जोड़ देते हैं। अब समांतर क्रम में जोड़े प्रतिरोध पर उत्पन्न विभवांतर समान होगा। क्या जो विभवांतर है वो क्या होगा? समान होगा। सभी लोग क्या होगी, बिजली जो होगी हमारी, विभव जो होगा, वोल्टेज जो होगा समान जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, अब देखिए क्या होगा, इस चित्र में आप देख रहे हैं ना, जहाँ पर ये एक ही बिंदु पर मिल रहे हैं। अब ये जहाँ पर कई प्रतिरोध एक ही बिंदु पर मिलते हैं वहाँ पर समांतर क्रम का निर्माण होता है। इसमें वोल्टेज सभी में सेम होगा, ठीक है, और जो करंट है हमारी बढ़ जाएगी और प्रतिरोध का मान सबका अलग अलग होगा। तो ये आपको समझना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, किंतु प्रवाहित होने वाली धारा, क्या प्रवाहित होने वाली धारा आई, क्या प्रवाहित होने वाली धारा आई भिन्न भिन्न होती है। क्या होती है? भिन्न भिन्न होती है, ठीक है। माना आर वन, are to व आर थ्री तीन प्रतिरोध समांतर क्रम में जोड़े गए हैं। क्या मान लेते हैं? मान लेते हैं हम आर वन, are to और आर थ्री तीन प्रतिरोध समांतर क्रम में जोड़े गए हैं। किसमें? समांतर क्रम में जोड़े गए हैं। अब इनमें एक सेल आ, क्या इसमें एक सेल सिग्मा के माध्यम से धारा प्रवाहित करने पर, क्या एक सेल अपसाइलन के माध्यम से धारा प्रवाहित करने पर प्रतिरोधों आर वन, are to और आर थ्री से क्रमशः I one, I to व I three धारा प्रवाहित होती है। कितना? I one, I to व I three धारा प्रवाहित होती है, ठीक है। तब देखिए क्या होगा इसमें, तब I is equal to I one plus I two plus I three समीकरण नंबर एक इसको मान लेंगे, ठीक। आपको इतना मान लेना है, यानी कि तब क्या मान लेना है, I is equal to I one plus I two plus I three मान लेना है, ठीक। समीकरण नंबर एक हो जाएगा। अब क्या मान लेते हैं, माना A और B के बीच विभवांतर कितना है, V है, क्योंकि सभी में विभवांतर V ही होगा, ठीक। विभवांतर क्या है, V है। अतः ओम के नियम से, क्या ओम के नियम से I one is equal to V upon R one, क्या I one is equal to V upon R one comma I two is equal to V upon R two, I three is equal to V upon R three, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं आपके लिए जानना और आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखिए क्या होगा, समीकरण एक में मान रखने पर, इसका मान किस में रख देते हैं, समीकरण एक में रख देते हैं, ठीक है। तो I is equal to V upon R one plus V upon R two plus V upon R three, ठीक है। यानी समीकरण एक में इसका मान रखेंगे तो क्या होगा, ठीक है, तो I is equal to क्या हो जाएगा, V upon R one plus V upon R two plus V upon R three.
सारे मान ऊपर से आए हुए हैं, आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। I hope आपको अच्छी तरीके से समझ में आ रहा होगा। यहाँ पर देखिए अब थोड़ा और इसको सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। इसमें क्या करते हैं, v common ले लेते हैं। क्या, v को कॉमन ले लेते हैं, ठीक है। V common ले लेंगे तो क्या बचेगा, one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, समीकरण नंबर दो बचेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, यदि प्रतिरोधों का तुल्य प्रतिरोध R हो तो, यदि प्रतिरोधों का तुल्य प्रतिरोध R हो तो ओम के नियम से, किसके नियम से, ओम के नियम से क्या हो जाएगा, I is equal to V upon R, क्या हो जाएगा, I is equal to V upon R हो जाएगा, ठीक है। अब समीकरण दो में मान रखने पर इसका मान किस में रख देते हैं, समीकरण नंबर दो में रख देते हैं, ठीक है। तो V upon R is equal to V into one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, ठीक है, ये हो जाएगा। अब देखिए इसको थोड़ा और सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, one upon R is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. तो ये आपका कौन सा क्रम हुआ है, समांतर क्रम संयोजन हुआ। तो इसका अगर देखिए ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम में जरूर से जरूर आ सकता है। एग्जैक्टली आपका ऐसे ही पूछता है कि प्रतिरोधों के समांतर क्रम को दिखाइए या प्रूफ या सिद्ध कीजिए, ठीक है। या तो क्वेश्चन में आपका आएगा, कुछ दे देगा डायग्राम, आपको उसमें बताना रहेगा कि इसका समांतर क्रम संयोजन में जोड़े गए हैं तो इसका तुल्य प्रतिरोध निकालिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला देखिए ये भी वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखिए प्रतिरोध का श्रेणी संयोजन की बात करेंगे, प्रतिरोध के श्रेणी संयोजन की बात करेंगे, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए होगा। देखिए यहाँ पे क्या होगा, प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में जोड़ने के लिए, किसके, प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में जोड़ने के लिए पहले प्रतिरोध के दूसरे सिरों को दूसरे प्रतिरोध के पहले सिरे से जोड़ा जाता है। चलिए हम आपको समझाते हैं। देखिए मान लीजिए जैसे ये हमारा प्रतिरोध हो गया एक, ठीक है। अब क्या करते हैं, पहले प्रतिरोध के इसको तो जोड़ दिए पहले सिरे से, लेकिन दूसरे प्रतिरोध के पहले सिरे को पहले प्रतिरोध के दूसरे सिरे से जोड़ते हैं। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? ठीक, तो समझ में आ गया होगा। अब देखिए दूसरे प्रतिरोध के दूसरे सिरे को तीसरे प्रतिरोध के पहले सिरे से जोड़ा जाता है। इस प्रकार अन्य प्रतिरोधों को भी जोड़ा जा सकता है, ठीक है। अब देखिए गणितीय व्याख्या इसकी करेंगे, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए होगा। अब देखिए क्या हो जाएगा यहाँ पे, मान लेते हैं माना तीन प्रतिरोध आर वन, are to व आर थ्री श्रेणी क्रम में संयोजित किए गए हैं, किसमें, श्रेणी क्रम में संयोजित किए गए हैं, तथा एक बैटरी ई के सिरों के बीच जोड़ा गया है, किसमें, एक बैटरी इनके सिरों के बीच जोड़ा गया है, ठीक है। यहाँ से R one, R two, R three, ठीक है। तो अब देखिए जिससे आई एम्पियर, किसना, आई एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, कितनी एम्पियर की, आई एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, ठीक है। यदि प्रतिरोध आर वन, are to व आर थ्री के बीच विभवांतर कितना होगा, क्रमशः we one, we to व we three हो तो ओम के नियम से क्या हो जाएगा, हम मान लेते हैं इनमें जो आपका वोल्टेज, देखिए पहले वाले में क्या था कि आपकी करंट अलग अलग थी लेकिन वोल्टेज आपका क्या था, सेम था। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, इसमें आपका ऐसा नहीं है, इसमें आपका होगा क्या, इसमें आपका होगा वोल्टेज क्या होगा, सब जगह अलग होगा लेकिन करंट क्या होगी, समान होगी, ठीक है। यदि प्रतिरोध आर वन व R R one R two व आर थ्री के बीच विभवांतर क्रमशः we one we to व we three हो तो ओम के नियम से क्या हो जाएगा, V is equal to I R one comma V two is equal to I R two, V three is equal to I R three, ठीक है। यदि ए और बी के विभवांतर वी हो तो, यदि ए और बी के विभवांतर वी हो तो यहाँ पर देखिए V is equal to V one plus V two plus V three हो जाएगा, ठीक है। V is equal to क्या हो जाएगा, I R one plus I R two plus I R three. Very very most important, ठीक है, और आपके एग्जाम के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए आप देखिए आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया स्टूडेंट्स। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप कमेंट्स में बता सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।